हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर ब्रिज केयर math tricks में। दोस्तों आज के टेस्ट के सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों का ट्रिकी हल देखेंगे। देखिए जो आज का जो टेस्ट था उसमें जो प्रश्न पचास प्रश्न सेट किए गए थे, जिसमें से आज के पहले प्रश्न को छोड़कर बाकी सारे के सारे धांसू प्रश्न थे। पहले प्रश्न में थोड़ी सी त्रुटि हो गई है, ठीक है। अब देखिए उस त्रुटि का भी निराकरण यहाँ पर अभी कर देंगे, ठीक है ना। देखिए कहता है पंद्रह व्यक्ति किसी कार्य को का एक बटा तीन भाग सात दिन में करता है। देखिए दोस्तों एक बटा तीन भाग यदि सात दिन में करता है तो पूरा भाग करने में क्या होगा कि सात दिन सात या इक्कीस दिन लग जाएगा। पूरा काम करने में कितना लग जाएगा, इक्कीस दिन लग जाएगा। अब आइए कि क्या कहता है कि पंद्रह व्यक्ति था और इक्कीस दिन में काम होता है, यानी इक्कीस दिन में काम करने के लिए इक्कीस दिन में काम करने के लिए पंद्रह व्यक्ति लगता है। तो एक दिन में अगर आपको काम करना होगा तो थोड़ा इसको मल्टीप्लाई कर देंगे ना, एक दिन में काम करना होगा ज़्यादा व्यक्ति लगेगा, यानी इक्कीस व्यक्ति या गुने पंद्रह पंद्रह दिन। अब यहाँ पे आपको करने कितने दिन है, पाँच दिन में मात्र पूरे करने हैं। तो पाँच दिन में पूरा करने के लिए इसको पाँच से भाग दे देंगे, इक्कीस गुने पंद्रह अब बट्टे पाँच दिन, तो पाँच तीन पंद्रह, तीन इक्कीस तीन तिरसठ। आंसर इसका एग्जैक्ट तिरसठ होगा, ठीक है। आंसर एग्जैक्ट क्या होगा, तिरसठ होगा इसका। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर जो है अब देखिए फोर नंबर क्या कहता है, देखिए कहता है एक सौ बीस छात्र है टोटल, उसके औसत जो है पैंतीस है। अब आइए एक सौ बीस छात्रों का औसत यदि पैंतीस है तो कुल इसको गुना कर लेंगे तो संख्या निकल जाएगा। पैंतीस गुने एक सौ बीस कितना होगा, पैंतीस दूनी सत्तर होता है, पैंतीस दाइक तीन सौ पचास, सत्तर यानी चार सौ बीस, यानी कितना हो जाएगा ये बयालीस सौ हो जाएगा। कितने हो जाएंगे, बयालीस सौ हो जाएंगे, ठीक है। टोटल अंक कितना है, बयालीस सौ हो गया। देखिए यदि उत्तीर्ण होने वाले विद्यार्थियों के छा, छात्रों की अंकों का औसत उनचालीस है। अब बताइए एक्स मान लीजिए कि एक्स विद्यार्थी और उत्तीर्ण, कुल विद्यार्थियों की संख्या तो एक सौ बीस है, एक्स उत्तीर्ण हुआ, एक्स क्या हुआ, उत्तीर्ण हुआ, और क्या हुआ तो एक सौ बीस टोटल है, तो एक सौ बीस माइनस एक्स क्या हुआ होगा, अनुत्तीर्ण हुआ होगा। एक सौ बीस माइनस एक्स हुआ कि नहीं, देखिए गौर कीजिए, एक सौ बीस विद्यार्थियों में एक्स अगर उत्तीर्ण हुआ तो एक सौ बीस माइनस एक्स अनुत्तीर्ण हुआ। अब कहता है कि जो उत्तीर्ण हुआ उसका औसत उनचालीस है, तो एक्स गुने कर लीजिए इस उनचालीस को, और जो अनुत्तीर्ण हुआ कौन इतने अनुत्तीर्ण हुआ एक सौ बीस माइनस एक्स, तो एक सौ बीस माइनस एक्स जो अनुत्तीर्ण हुआ इसका औसत पंद्रह है, इसका औसत पंद्रह है, कितना पंद्रह है, और यही टोटल बयालीस सौ होगा, यही नहीं बयालीस सौ टोटल हो जाएगा। अब इसको हल करते हैं, देखिए उनचालीस एक्स हो जाएगा, उनचालीस एक्स और प्लस कितना हो जाएगा ये पंद्रह से गुना कीजिए, पंद्रह बारह अस्सी, अठारह सौ हो जाएगा, अठारह सौ माइनस पंद्रह एक्स हो जाएगा, माइनस पंद्रह एक्स। अब बराबर ये बयालीस सौ आएगा, बराबर क्या आएगा बयालीस सौ। इसको आगे देखते हैं, उनचालीस में से पंद्रह जाएगा कितना हो जाएगा दोस्तों, तो चौबीस एक्स हो जाएगा, और इधर तो कितना है बयालीस सौ तो पहले से है, इसमें से अठारह सौ जाकर घट जाएगा। नहीं, ये बयालीस सौ पहले इसलिए बराबर इसलिए आएगा क्योंकि सारे पूरे अंक तो यही ना है, बयालीस सौ ही ना। अब चौबीस एक्स में बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस एक्स बराबर चौबीस सौ हो जाएगा टोटल, चौबीस सौ हो जाएगा। तो चौबीस से भाग दीजिएगा तो एक्स बराबर एक सौ आएगा। तो एक्स किसका था, जो उत्तीर्ण होने वाले, आपको प्रश्न का था उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या, तो एक्स बराबर एक सौ आ रहा है, यानी उत्तीर्ण होने वाले छात्रों की संख्या एक सौ होगा। ठीक है दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। आगे क्वेश्चन क्या कहता है आपका, अगला क्वेश्चन ये देखिए क्वेश्चन नंबर एट है, मैथ और रीजनिंग के सभी प्रश्नों का हल देख रहे हैं दोस्तों। देखिए कहता है कि किसी धनराशि का सरल ब्याज जो साधारण ब्याज है वो मूलधन का चार बट्टा नौ है। अब मूलधन मालूम नहीं, मूलधन एक्स हो गया तो इसका जो ब्याज हो जाएगा, देखिए पी बराबर अगर आप एक्स मानते हैं तो आपका जो मूलधन हो जाएगा यानी एस आई सिंपल ब्याज जो हो जाएगा सिंपल इंटरेस्ट, या मूलधन का चार बट्टा नौ है तो एक्स का चार बट्टा नौ कर लेंगे, एक्स का क्या करेंगे चार बट्टा नौ कर लेंगे। तो कहता है और ब्याज वर्षों और वर्षों की संख्या और दर समान है। अब समय भी यानी कि टी बराबर भी मान लीजिए आर और आर बराबर भी तो आर है, ये है दर ज्ञात करना, इसीलिए आर में मान लेंगे। तो कुल मिलाकर क्या होता है, सूत्र क्या होता है, ब्याज गुने एक सौ, यानी देखिए चार बट्टा नौ एक्स गुने एक सौ, ब्याज गुने एक सौ बट्टा मूलधन गुने समय होता है मूलधन उसमें दर ज्ञात करने के लिए आर है, आर बराबर तो मूलधन गुने समय, मूलधन आपका हो गया ये एक्स और समय आपका हो गया कितना, तो समय भी हो गया आपका आर हो गया ना। अब ये देखिए एक्स एक्स तो खत्म हो जाएगा, होगा कि नहीं। अब यहाँ हो गया क्या, आर गुने आर, आर स्क्वायर बराबर बच गया कितना, आर बराबर ये चार सौ बट्टा बच जाएगा नौ, नहीं अब आर बराबर कितना हो जाएगा, चार सौ का वर्गमूल हो जाएगा बीस बट्टा नौ का वर्गमूल तीन हो जाएगा। आर बराबर कितना हो जाएगा, आर बराबर यही ना होगा, यहाँ स्क्वायर में है देख लीजिए, तो स्क्वायर हटेगा तो ये रूट में आ जाएगा, यानी चार सौ का वर्गमूल बीस और नौ का वर्गमूल ये तीन हो जाएगा, सॉरी बीस बटे तीन हो जाएगा, ठीक है ना। ये बीस बटा तीन जो आपका आंसर है यही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या कहता है देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, देखिए रीजनिंग का देखते हैं, ये क्वेश्चन देख लेते हैं। क्या कहते हैं कि परीक्षाओं में असफलता का एक कारण अनियमितता है। देखिए परीक्षा होती है जिसमें असफलता का कारण क्या होता है, अनियमितता, रेगुलर ना आना। दूसरा, कुछ नियमित छात्र परीक्षाओं में असफल हो जाते हैं, ये अलग चीज़ है। अब निष्कर्ष क्या कहता है, असफल होने वाले सभी छात्र नियमित होते हैं। अब असफल होने वाले नियमित की बात कहीं है क्या ऊपर में देखिए कहीं पर जो असफल होता है विद्यार्थी वो नियमित हो या अनियमित, ऐसे या नियमित छात्र कुछ छात्र असफल होते हैं, ऐसी बात है। ये नहीं है कि जितने भी असफल होने वाले सभी छात्र नियमित होते हैं, ऐसा बात नहीं है, ठीक है, कुछ छात्र नियमित होते हैं, तो ये ये तो बिल्कुल गलत हो गया। कहता सभी सफल छात्र नियमित नहीं होते हैं, यहाँ भी ऐसा कोई चर्चा नहीं, ये भी गलत है, ना तो एक सही है ना ही दो सही है, दोनों को दोनों गलत है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन देखते हैं दोस्तों। कहता दो अंक अंक तल में स्थित है तो कौन सा अंक ऊपर स्थित होगा, दो अंक तल में स्थित है। देखिए अब यहाँ आप पाएंगे कि इधर दो, देखिए दो के एक तरफ यहाँ पर देखिए कि एक है और चार है, यहाँ पर एक है और इधर चार है, है ना।
अब यहाँ आइए चार के बगल में क्या किया, देखिए चार के एक बगल में एक और एक बगल में छः है, तो जब चार के एक बगल में इस तरफ एक है तो चार के दूसरे तरफ छः इधर हो सकता है, हो सकता है मे भी, ठीक है। यहाँ देखिए सोचने वाली बात है, या छः नीचे भी हो सकता है यहाँ पर, ये भी कहता है, या छः इधर भी हो सकता है। जो छः वहाँ होगा जो एक के एक साइड में होगा, ठीक है, तो एक के साइड में होगा तो इधर छः नहीं होगा, ये गलत बात, गलत हो गया। या तो इधर छः होगा और नहीं तो नीचे छः हो सकता है, ठीक है। चलिए, लेकिन नीचे भी कैसे हो जाएगा ये भी देख लीजिए, तो चार के भी बगल बगल में छः होना चाहिए, चार के बगल में भी छः होना चाहिए, इसलिए इस नीचे भी नहीं होगा, यानी कुल मिलाकर के यही आपका छः आएगा। तो दो के अपोजिट संख्या में सिर्फ छः छः आ सकता है, ठीक है ना। दो के अपोजिट में क्या आएगा, छः आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिए क्वेश्चन नंबर ये क्या कहता है, बड़े ही मजेदार क्वेश्चन है। देखिए कहता है एक लड़के को कागज़ पर सात रेखाएं खींची खींचने के लिखा गया, एक दो तीन चार पाँच छः और लीजिए सात हमने खींच दिया। कहता है पहली प्रत्येक रेखा पहली रेखा से दुगुनी है, तो ये मान लीजिए जो प्रथम रेखा दो सेंटीमीटर दिया गया, ये दो है, दो है ना, ये कितना है दो है, तो दुगुनी मतलब ये हो जाएगा चार आपका, ये उसके बाद आठ हो गया दुगुनी, फिर आठ के दुगुनी सोलह, ये सोलह दूनी बत्तीस ना, बत्तीस, बत्तीस दूनी कितना हो जाएगा ये चौंसठ, और ये चौंसठ दूनी कितना हो जाएगा एक सौ अट्ठाईस होगा ना। यानी कुल मिलाकर आपका क्या आंसर होगा, सातवीं रेखा की लंबाई एक सौ अट्ठाईस हो जाएगी। एकदम सिंपल था, देख लीजिए। देखिए क्या कहता है क्वेश्चन नंबर ये, ये जो क्वेश्चन है आपका इसमें लिखेंगे कि इसको एच सी एफ ज्ञात करना ना, एच सी एफ। तो पहले दिया हुआ देखिए टू एक्स स्क्वायर, तो टू एक्स स्क्वायर प्लस लिख लीजिए, प्लस क्या है, अरे हाँ देखिए टू एक्स स्क्वायर है, क्या है two x square plus x minus छः है। जब इसका फैक्टर तोड़ेंगे तो ये छः दूनी बारह, पहला गुना तीसरा जोड़ घटा दूसरा होता है, तो छः दूनी बारह ही हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो ये आपका रहा टू एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स माइनस तीन एक्स माइनस छः, ठीक है ना। इस तरह से तोड़िएगा तो एक आ जाएगा टू एक्स प्लस थ्री हो जाएगा, टू एक्स प्लस वन हो जाएगा, ये इसमें कॉमन लीजिएगा तो टू एक्स टू एक्स नहीं टू एक्स प्लस टू हो जाएगा, और एक जो हो जाएगा टू एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा two x minus three, three लेंगे three x minus two x minus three, हाँ एक आ जाएगा टू एक्स माइनस थ्री, एक फैक्टर इसमें आ जाएगा। अब दूसरा समीकरण आपका फोर एक्स स्क्वायर माइनस नौ दिया हुआ, तो फोर एक्स स्क्वायर माइनस नौ को तोड़िएगा तो ये भी तो a square minus b square two x minus three और टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा, टू एक्स प्लस थ्री आ जाएगा। देखिए अब एक और है इधर two x square two x cube minus three x square minus two x plus three, जब इसको भी तोड़िएगा ना तो टू एक्स माइनस थ्री आ जाएगा, एक एक factor two x minus three होगा। हार्ड फैक्टर है, थोड़ा सा लंबा हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। देख लीजिए तो कुल मिलाकर के क्या होगा इसका, इसमें भी टू एक्स माइनस थ्री, इसमें भी टू एक्स माइनस थ्री, इसमें भी टू एक्स माइनस थ्री आ जाएगा, इसलिए आपका आंसर जो आएगा वो टू एक्स माइनस थ्री आ जाएगा। एच मतलब जो तीनों में होता है, ये हार्ड फैक्टर है, ठीक है ना। इसको तोड़ने के लिए थोड़ा सा स्पेस ज़्यादा चाहिए, ठीक है ना। तो चलिए आगे देखते हैं अगले प्रश्न को।
अगला प्रश्न क्या कहता है, नौ परीक्षणों का माध्य बीस दशमलव पाँच है, तो नौ का माध्य है तो नौ की टोटल योग कितना हो जाएगा, बीस दशमलव पाँच गुने नौ, बीस नंबर कितना होता है एक सौ अस्सी या पाँच नौ पैंतालीस यानी एक सौ चौरासी दशमलव पाँच आपका ये हो गया। क्या हो गया, ये हो गया। मतलब चार बड़े परीक्षणों में प्रत्येक का मान दो बढ़ा दिया जाता है। कितना बढ़ा दिया जाता है, तो दो बढ़ा दिया जाता है। तो दो जब बढ़ाया बढ़ाया जाएगा तो चार बड़े चार बड़े परीक्षणों में क्या किया जाता है, दो बढ़ाया जाता है। तो चार को बढ़ाएगा चार दूनी आठ बढ़ेगा ना, आठ बढ़ेगा तो इसमें आठ बढ़ाइए तो एक सौ चौरासी में आठ जोड़िएगा तो एक सौ बिरानवे, एक सौ बिरानवे दशमलव पाँच हो जाएगा। तो नए समूह की माध्यिका कितनी होगी, फिर वही बात है कि नौ से भाग देना होगा आपको, नौ से भाग देना होगा। ये चार को चार दूनी आठ कुल मिला बढ़ गया तो आठ को बढ़ाइए और नौ से भाग दीजिए, उसमें भाग लगाइए तो क्या हो जाएगा। देखिए तो क्या होगा, दो घट जाता है, बिल्कुल घटेगा नहीं, बढ़ेगा ही बढ़ेगा, आठ बढ़ रहा तो बढ़ेगा ही। प्रारंभिक माध्यिका दुगना होगा, ये भी नहीं होगा, दुगुना कहाँ से होगा, मात्र आठ बढ़ रहा है तो नौ में आठ बढ़ेगा दशमलव कुछ ही होगा, स्थिर रहता नहीं, इनमें से कोई नहीं होगा ऑप्शन। ठीक है, भाग दीजिएगा दूसरा आ जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या कहता है, देखिए रवि छः किलोमीटर, रवि छः किलोमीटर पूरब जाता है। अब यहाँ मान लीजिए दिशा आपको पता है, यहाँ से ये मूल बिंदु हो गया अगर, तो छः किलोमीटर पूरब गया, चलिए मान लिए वह फिर दाएं मुड़कर दस किलोमीटर जाता है, दाएं मुड़ेगा तो नीचे की ओर दस किलोमीटर आ गया, लीजिए ये भी दस किलोमीटर हो गया। पुनः दाएं मुड़ करके इधर और इधर आ रहा है तो दायां इसका किधर हो जाएगा, इधर हो जाएगा, दाएं मुड़ के फिर छः किलोमीटर चल गया, चलिए छः चला दिए, फिर चल गया। उसके बाद वह बाएं मुड़कर पंद्रह किलोमीटर चलता है। अब यहाँ से बायां मुड़ेगा तो बायां मुड़ेगा तो नीचे न चला जाएगा, नीचे न चला जाएगा पंद्रह किलोमीटर। अब यहाँ बताइए ये तो दस दूरी था, ये दस हो गया, इधर दस है तो ये भी दस हो गया, और पंद्रह फिर नीचे जा रहा है, देख लीजिए गौर कीजिए, पंद्रह जा रहा है तो आरंभिक स्थिति से दूरी क्या होगा, तो आरंभिक स्थिति से यानी ये दस और पंद्रह नीचे गया तो पच्चीस हो गया, पच्चीस हो गया, और आरंभिक स्थिति यहाँ, यहाँ से नीचे की ओर नीचे की ओर दक्षिण होता है, कुल पच्चीस किलोमीटर दक्षिण उत्तर हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर क्या कहता है, देखिए ट्वेंटी फोर, राम और श्याम, राम और श्याम का अनुपात दिया, आयु का अनुपात सात अनुपात सत्रह। फिर क्या दिया गया देखिए सो श्याम और सोहन का, श्याम के साथ सोहन भी आ गया, तो श्याम के सामने श्याम के लिख दीजिए सात और सोहन के सामने लिख दीजिए सत्रह। अब इसको देखिए ये सत्रह की जगह ये आगे खाली है, इसको तो यहाँ सत्रह भर दीजिए, और यहाँ खाली है तो इसके सामने तो इसको सात भर दीजिए, ऊपर नीचे गुना कर लीजिए, सात सात उनचास हो गया, सत्रह सात एक सौ उन्नीस होता है, और सत्रह सत्रह है दो सौ नवासी होता है, होता है ना। अब क्या कहता है सो देख लीजिए ज़रा, कहता है यदि राम की आयु चार सौ नब्बे हो तो राम आपका ये है चार सौ नब्बे, उनचास से चार सौ नब्बे में भाग दीजिएगा तो दस आएगा, तो सोहन की आयु तो इसमें दस जो आया वही दस से दो इसमें गुना कर दीजिएगा दो सौ नवासी में, दो सौ नवासी में दस गुना कीजिएगा तो दो सौ नवासी पर एक जीरो आ जाएगा, वही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आगे देखिए क्वेश्चन ये क्या कहता है कि अगर महीने का दूसरा दिन शुक्रवार है, महीने का दूसरा दिन मान लीजिए दो तारीख को शुक्रवार है, तो अगले महीने का आखिरी दिन कौन सा होगा जिसमें इकतीस दिन होंगे। तो अब एक बात बताइए, आपको यह महीना जिसमें दो तारीख है वह कितने दिन का है ये पता है क्या? नहीं पता चल रहा, लेकिन अगला महीना इकतीस तारीख इकतीस दिन का ये पता चल रहा है। अगर यह महीना पता चल रहा था अट्ठाईस है कि उनतीस है कि तीस है कि इकतीस है, ये अगर पता चलता तब तो पर्याप्त ये निकाल सकते थे, जो पूरे दिन को गिन करके सात से भाग देके निकाल लेते, लेकिन यही नहीं प्राप्त है, इसीलिए डाटा अपर्याप्त लिखा जाएगा। इसमें क्या हो जाएगा, डाटा अपर्याप्त। अगर देखिए एक फोटोग्राफी की ओर संकेत करते हुए व्यक्ति कहता है, यानी कहता है कि फोटोग्राफ में दी गई महिला मेरे भांजे की नानी, मतलब भांजा, भांजा जो हो गया भांजा, तो भांजा की नानी जो हो जाएगी वो आपकी माँ न होगी। आपका जो भांजा हुआ मतलब भगिना, तो भगिना की भगिना हुआ मतलब बहन का बेटा, और बहन का बेटा जो हुआ वो आपकी मम्मी को कौन क्या कहेगा, नानी कहेगा। चलिए यहीं से पकड़ते हैं, देखिए तो मेरे भांजे की नानी मतलब माँ हो गई, माँ पर जाइए, और उनका बेटा, और उनका बेटा तो खुद भी हो सकते हैं या आपका भाई भी होगा, मेरी बहन का देवर है, क्या है आप जो होगा वो बहन का देवर है। तो फोटोग्राफी में दी गई महिला कौन है, तो यहाँ माँ को अगर आप सास की ओर मोड़ करके ले जाइएगा, जब सास हो जाएगा तो ये आपका क्या हो जाएगा, बहन का देवर हो जाएगा वो, ठीक है। जब देवर हो जाएगा तो ये आपका आंसर क्या आ जाएगा, सास आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखते हैं क्या कहता है। ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी सेवन, चलो ट्वेंटी सेवन, ठीक है। अब ये देखिए प्लस का अर्थ है गुना, तो ये देखिए चार भागा आठ दिए हुआ ना, चलिए भागा आठ है तो भाग का अर्थ क्या है, भाग का अर्थ है जोड़, तो ये लीजिए जोड़ कर लीजिए चार भागा आठ। माइनस का अर्थ क्या है, देखिए माइनस का अर्थ है भाग, भाग हो गया दो, गुना का अर्थ है घटाओ, घटे हो गया फिर दो, और जोड़ का अर्थ है गुना, गुना हो गया चार। इसी को हल कर लीजिए, यहाँ देखिए ये चार दूनी आठ, ये चार हो जाएगा, ये बच गया फिर चार प्लस चार, अब माइनस दो चौके फिर ये, ये क्या होगा गुना होगा पहले, तो दो चौके आठ, ये चार चार आठ, आठ में साठ के कुल मिला करके जीरो। चलिए दोस्तों देखते हैं फटाफट अंदाज में अगले प्रश्न को। अगला प्रश्न देखिए, यदि कक्षा में कितने छात्र हैं इसको संख्या ज्ञात करना है, यदि चार पंक्तियां भरने पर दो बच जाता है। देखिए चार पंक्तियां भरा, मान लीजिए एक्स स्टूडेंट है तो दो बच गया, ये नहीं चार इतना स्टूडेंट प्लस दो तो टोटल स्टूडेंट। यदि तीन पंक्तियां भर दी जाती है तो तीन पंक्तियां भरा वही एक्स स्टूडेंट बैठाया, नहीं तो नौ छात्र बच जाते हैं, नहीं ये नौ हो गया। अब इसी को हल कर लीजिए, चार एक्स में से तीन एक्स गया कितना हो जाएगा एक्स, यानी एक्स बराबर हो जाएगा आपका सात, एक्स बराबर कितना हो जाएगा सात। ये देखिए चार एक्स प्लस दो, दो बराबर हो जाएगा तीन एक्स प्लस नौ, तो चार एक्स में से तीन एक्स गया तो एक्स बराबर नौ में से दो गया तो सात हो जाएगा। जब एक्स बराबर सात आया तो आपका संख्या टोटल ये ना चार एक्स प्लस दो ना, तो चार सात अट्ठाईस दो तीस ना हो जाएगा, या इधर रखिए तो सात तीन इक्कीस नौ तीस नहीं होगा, इधर रख के देख सकते हैं, किधर रखिए बराबर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ये देखिए, ये कितना मज़ेदार था। देखिए कहता है नाव, नाव जो है एक नाव है स्थिर जल में तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है और धारा की गति चार किलोमीटर प्रति घंटा है, तो नाव धारा की दिशा में, एक चीज़ देखिए जो नाव की चाल होगी सो, ठीक है, और धारा की चाल होगी सो, वो जब धारा के सापेक्ष चलता है ना, धारा की दिशा में चलता है तो जुड़ जाता है, चाल दोनों का, चाल की बात कर रहे हैं, चाल दोनों का जुड़ जाता है, ठीक है। और धारा के विपरीत होता है तो चाल घट जाता है। तो अभी तेरह किलोमीटर है और चार किलोमीटर धारा है, धारा की दिशा, धारा की गति है और दोनों दिशा में जा रहा था, तेरह चार सत्रह किलोमीटर हो जाएगा, सत्रह किलोमीटर प्रति घंटा, और अड़सठ किलोमीटर जाना है तो टोटल हो गया कितना, अड़सठ बट्टे हो जाएगा सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, चार घंटा में अड़सठ किलोमीटर दूरी तय कर लेगा। आइए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। आगे आपका क्या प्रश्न है देख लीजिए। आगे ये रहा, देखिए ये जल प्रतिबिंब देखना है, ठीक है। कौन सी आकृति जल प्रतिबिंब, जल प्रतिबिंब में क्या होता है, सीधा उलट जाता है। देखिए ऊपर वाला नीचे उलट जाएगा, इसको उल्टाइए, उलटिए, जो उलट करके क्या आएगा आपका लगता है ए ही आंसर आएगा, ठीक है। इसको भी देखना, ऐसे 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 एक में लाइन दिया हुआ, ऐसे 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 एक में लाइन दिया हुआ, तो आपका दो ही आंसर फिट बैठता है, क्योंकि एक और तीन एक जैसा बनता है, ये और ये तो कभी होगा ही नहीं, क्योंकि इसका जो उल्टा हुआ है ना ये तीर वाला, वो गलत दिशा में उल्टा हुआ, ठीक है। तो इस दोनों में अब इसमें भी देखिए कि इसमें लाइन ऐसे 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 जो खींचा हुआ है, ये ऊपर वाला सेम टू सेम दे दिया, उल्टा या नहीं, यानी ये पहला में उल्टा हुआ, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन क्या कहता है, देखिए कि एक थैले में पच्चीस पैसे, दस पैसे और पाँच पैसे के सिक्के हैं, अनुपात ये दिया गया है तीस रुपया कुल मिलाकर के होता है, तो पाँच पैसे के सिक्कों की संख्या ज्ञात करनी है। अब यहाँ पैसा है तो पैसे में आप ले जाइए, पच्चीस पैसा, पच्चीस एक्स ले लीजिए, ठीक है, अनुपात में है तो इसलिए एक्स लेंगे, नहीं सॉरी पच्चीस और गुने एक, एक अनुपात है तो पच्चीस गुने एक एक्स ले लीजिए, ऐसे लीजिए। देखिए क्या कर रहा है, पच्चीस, तो पच्चीस पैसा गुने एक एक्स प्लस दस पैसा गुने दो एक्स, दो एक्स और प्लस पाँच पैसा गुने तीन एक्स बराबर तीस रुपया, माने तीस पर दो गो जीरो और दे दीजिए, यानी तीन हजार पैसा हो गया, पैसा मांगे सब, तो पच्चीस प्लस बीस एक्स और प्लस पंद्रह एक्स बराबर ये तीन हजार, नहीं पच्चीस पंद्रह कितना होता है चालीस, और बीस कितना होता है साठ, यानी साठ एक्स बराबर तीन हजार। अब एक जीरो खत्म, एक जीरो से छः पाँच तीस हुआ कितना पचास, यानी एक्स हुआ पचास, तो एक्स का वैल्यू जो है यहाँ देखिए तीन, तीन गो तीन एक्स है ना, तो पचास दिया डेढ़ सौ, पाँच पैसा चाहिए, पाँच पैसा वाला थ्री एक्स, तो पचास है ये थ्री एक्स है ना, यहाँ देखिए थ्री एक्स थान लिए हुए थे, तो पचास दिया डेढ़ सौ हो जाएगा, डेढ़ सौ सिक्का हो जाएगा पाँच पैसा वाला, ठीक है। आगे बढ़े, देखिए ये क्या कहता है, ये भी लगता है हाँ रीजनिंग है। देखिए विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में निम्नलिखित में से कौन सा कथन पर विचार कीजिए, गामा किरणें एक्स किरणें की तुलना में उच्च आवृत्ति होती है, बिल्कुल होती है, ठीक है। अब यहाँ देखिए क्या कहता है, माइक्रोवेव, माइक्रोवेव में रेडियो तरंग की तुलना में अधिक ऊर्जा मिलती है, ये भी सही है। अब ये क्या कहता है, इंफ्रारेड में अल्ट्रावायलेट की तुलना में तरंग दैर्ध्य अधिक होता है, ये भी सही है, बिल्कुल, यानी तीनों के तीनों सही है आपके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये रहा, देखिए ये, ये भी एक क्वेश्चन देखिए, कहता सोलह आदमी एक काम को चौदह घंटे प्रतिदिन करके बारह दिन में पूरा करते हैं, यानी सोलह आदमी चौदह घंटा काम किया और बारह दिन किया टोटल, तो अट्ठाईस आदमी बारह घंटा किया तो कितने दिनों में करेंगे, एक्स दिना ले लेते हैं। बारह से बारह खत्म, चौदह दूनी अट्ठाईस, दो से आठ सोलह, एक्स बराबर आठ दिन बन के तैयार है। सैंतालीस नंबर देखिए, पुस्तक पेन पेंसिल, तो पुस्तक पेन और पेंसिल, तो पुस्तक जो है देखिए पेन पेंसिल हो सकता है, ठीक है, और पुस्तक जो है ये होना चाहिए था अलग, ठीक है, लेकिन इसमें जो है दूसरा कोई ऑप्शन नहीं बैठ रहा है, इसलिए आपका डी बैठ जाएगा, ठीक है ना, सॉरी क्या बैठ जाएगा, ये आपका क्या होगा, आ, हाँ बी बैठ जाएगा, ठीक है ना। पुस्तक जो है क्या करता है, देखिए पुस्तक जो है पेन नहीं हो सकता है, लेकिन पेन तो पेंसिल हो सकता है, पेंसिल पेन हो सकता है, ये दोनों तो ठीक है, लेकिन पुस्तक भी पेन हो सकता है, तीनों अलग अलग तो होगा ही नहीं, ये ये होगा ही नहीं और ये भी नहीं होगा, ठीक है ना, ये तीनों एक दूसरे से जुड़ा हुआ नहीं, ये ये सही है, मिल ये मिला जुला करके हो जाएगा इस ऑप्शन के हिसाब से, नहीं तो वैसे होना चाहिए वास्तविक में क्या, तो पुस्तक तो देखिए कलम तो पेंसिल हो सकता है, पेंसिल कलम हो सकता है, लेकिन पुस्तक अलग हो जाता है, ठीक है, ये होना चाहिए था, ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, इसलिए आप बी लगा सकते हैं। चलो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही है, पूरा क्वेश्चन लगभग लगभग जो भी था मैथ और रीजनिंग का वो सारे प्रश्नों का हमने ट्रिकी हल बताया है, ठीक है। चलिए दोस्तों वीडियो को अधिक से अधिक लाइक किया कीजिए, कमेंट कीजिए, अधिक से अधिक दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, अधिक से अधिक शेयर कीजिए, ठीक है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।